बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear viewers, this is Sir Saud and you are watching my YouTube channel Saud Solutions. आज के वीडियो लेक्चर में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ sequel part solution of paper 2015 first year mathematics Karachi board section A multiple choice question हम सॉल्व कर रहे हैं और क्वेश्चन नंबर वन के आज हम पार्ट सॉल्व करेंगे 11, 12, 13, 14 एंड 15। तो बढ़ते हैं अपने mcqs की जानिब। mcqs नंबर 11 कह रहा है if sine theta less than zero, less than का मतलब है साइन की वैल्यू नेगेटिव है and cos theta greater than zero का मतलब है कॉस की वैल्यू पॉजिटिव है, then rho theta, theta is in dash quadrant, तो किस क्वाड्रेंट में पाया जाता है या मौजूद होगा, first quadrant, second quadrant, third या फोर्थ। अब इसके लिए सबसे अहम काम आपको ये याद होना चाहिए, कास्ट रूल याद होना चाहिए। ये आपको मालूम है कि फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर तमाम के तमाम ऑल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन पॉजिटिव होते हैं, सेकंड में साइन और कोसेक होता है, थर्ड में टेन और कॉट होता है, चौथे में आपके पास कॉस और उसका रेसिप्रोकल सेक थीटा पॉजिटिव होता है, बाकी सब नेगेटिव होते हैं। अब कह रहे हैं साइन नेगेटिव और कॉस पॉजिटिव, साइन नेगेटिव और कॉस पॉजिटिव कहां पे मिलेगा, फोर्थ क्वाड्रेंट में मिलेगा, क्योंकि कॉस यहाँ पे पॉजिटिव होता है और बाकी सारे नेगेटिव होते हैं। तो इसका मतलब है हमारा फोर्थ जो है क्वाड्रेंट आएगा और हम अपने लास्ट ऑप्शन को टिक करेंगे। ये आपका एमसीक्यू सॉल्व हो गया इस साइन चार्ट की मदद से। इसको नोट डाउन कर लीजिए। इसके बाद मैं बढ़ूंगा अपने नेक्स्ट mcqs की जानिब और इसके लिए मैं ये रिमूव कर रहा हूँ रफ वर्क। अब इसके बाद मैं कह रहा हूँ यहाँ पे बारहवें में द डिस्टेंस बिटवीन दो points A comma zero and B zero comma B के दरमियान डिस्टेंस निकालना है। तो देखिए ये एक लाइन सेगमेंट है, इसके पॉइंट है ए कॉमा ज़ीरो और इसके पॉइंट्स है ज़ीरो कॉमा बी, इनके दरमियान डिस्टेंस मालूम करना है। डिस्टेंस का फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए, d is equal to under root x two minus x one का square plus y two minus y one का होल स्क्वायर होता है। ठीक है, अब देखिए पहला पॉइंट हमेशा एक्स वन वाई वन होगा, दूसरा वाला एक्स टू वाई टू होगा। ये वैल्यूज को पुट करके सिंप्लीफाई कर दें, अंडर रूट जीरो माइनस ए का स्क्वायर प्लस बी माइनस जीरो का स्क्वायर। अच्छा, zero minus A minus A हो जाएगा, Plus b minus zero b square, square से माइनस प्लस बन गया under root a square plus का बी स्क्वायर। तो इसका मतलब इसका डिस्टेंस क्या आएगा, under root a square plus b square आएगा। मैच कर लिया ऑप्शन से, तो पहला ऑप्शन है ए प्लस बी, दूसरा है a square plus b square, तीसरा है under root a plus b और चौथा है under root a square plus b square. तो आप चौथे को राइट टिक करें, ये आपके पास आंसर आ गया। <clears throat> अच्छा, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा जल्दी से। और इसके बाद अगला mcqs है हमारा थर्टीन mcqs, और थर्टीन mcqs चैप्टर नंबर इलेवन से पूछा गया है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के ग्राफ के से रिलेटेड है वो। तो the period of sine x, sine x का और कॉस एक्स का पीरियड टू पाई होता है। ये सिर्फ आपने थ्योरेटिकल पॉइंट याद करना है। तो इसका ऑप्शन तलाश कर लें टू पाई, ये टिक कर दीजिए, ये mcqs भी आपका सॉल्व हो गया। ये रिमूव कर रहा हूं। इसके बाद हम अपने नेक्स्ट mcqs 14 की जानिब बढ़ते हैं। 14 जो है इसका ताल्लुक है, if the sides of a triangle are A B C then A minus B plus C upon two की वैल्यू कैलकुलेट करना है। ये आपके पास चैप्टर नंबर 12 है और एक्सरसाइज जो है 12.5 है। अब ज़रा इसका जो है रफ वर्क में देखिएगा, हमें मालूम क्या करना है, A minus B plus C over two की वैल्यू मालूम करनी है। हमारे पास एक फॉर्मूला होता है semi perimeter of triangle, S is equal to A plus B plus C over two होता है। टू यहाँ पे डिवाइड कर रहा है, क्रॉस मल्टीप्लाई करेगा, टू एस हो गया is equal to A plus B plus C. अब यहाँ पे देखिए क्या चीज़ प्लस में है, ए प्लस सी में है, तो ए प्लस सी की वैल्यू निकाल लीजिए, प्लस का भी उधर जाएगा माइनस का भी हो जाएगा, two S minus B is equal to A plus C. अब इस वैल्यू को उठा के इधर रखना है। अब कैसे रखेंगे, देखिए पहले इसको मैं यहाँ पे रख के दिखा रहा हूँ, इसको मैं तरतीब में लिख रहा हूँ, पहले ए प्लस सी लिख रहा हूँ, माइनस बी लिख रहा हूँ, डिवाइड बाय टू। अब इस ए प्लस सी की जगह मैं क्या लिखूंगा, टू एस माइनस बी लिख दूंगा, two S minus B minus B divide by two. अब जरा गौर से देखिए, टू एस माइनस बी और minus B minus two B हो जाएगा, तो two S minus two B over two. अब आप एक काम करें, टू कॉमन निकाल लीजिए, S minus B over two, two से टू कैंसिल हो गया, एस माइनस बी इसका रिजल्ट आ गया। तो इसको सिंप्लीफाई करने के बाद रिजल्ट क्या है, एस माइनस बी। अब ऑप्शंस में तलाश करें, पहला है एस, फिर S minus A, S minus B, इसको राइट टिक कर दीजिएगा, आपके पास आंसर आ जाएगा। और ये तमाम रफ वर्क अपने पास नोट डाउन कर लीजिए।
अब हम बढ़ते हैं अपने लास्ट mcqs की जानिब, और इसके लिए मैं रफर को रिमूव कर रहा हूँ। लास्ट mcqs है 15, द मैट्रिक्स 1 2 3 की power T, T four transpose, chapter number 4 matrix and determinant से पूछा गया है। कह रहे हैं is equal to dash matrix, कौन सा मैट्रिक्स है? ये रो मैट्रिक्स होगा, ये कॉलम मैट्रिक्स होगा, ये सिंगुलर होगा या नॉन सिंगुलर होगा? पहले आपको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। अब यहां देखिए 1 2 3, इसकी पावर टी, टी कहते हैं ट्रांसपोज को। ट्रांसपोज जब किसी मैट्रिक्स में अप्लाई होगा तो इसकी रोज को कॉलम में तब्दील कर देगा। अब ये रो लिखा हुआ है 1 2 3, इसको कर दीजिए यूं 1 2 3। अब ये बताइए इसमें एक कॉलम आ रहा है, जब किसी मैट्रिक्स में एक कॉलम आए तो उसे कहते हैं कॉलम मैट्रिक्स, तो ये कॉलम मैट्रिक्स हो गया, यानी कि ये आपके पास सेकंड ऑप्शन होगा। इसको टिक कर दीजिए, ये आपका राइट ऑप्शन होगा। इस सोल्यूशन को नोट डाउन कर लीजिए। और इसके साथ ही स्टूडेंट्स अब मैं अपना आज का वीडियो लेक्चर यहीं पर एंड करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आज के mcqs बहुत अच्छी तरह आपको समझ में आ गए होंगे और एग्जाम के दिनों में ये वीडियो लेक्चर्स आपकी एग्जाम की तैयारी में बहुत हेल्प करेंगे। मज़ीद mcqs के सोल्यूशन को जानने के लिए, सवालात के सोल्यूशन को जानने के लिए, पास पेपर के सोल्यूशन को जानने के लिए देखते रहिएगा Saud Solutions। इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन का बटन दबाइएगा, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।